अब देखिए, जब से सुशांत सिंह राजपूत वाला केस सामने आया है, तभी से मेंटल हेल्थ और सुसाइड पे काफ़ी सारी डिबेट चल रही है और 10 September के दिन हम world suicide prevention day observe करते हैं। इसकी शुरुआत 2003 में हुई थी और ये WHO और international association for suicide prevention मिल के ऑब्जर्व करते हैं। WHO की पहली वर्ल्ड सुसाइड रिपोर्ट 2014 में रिलीज हुई थी, जिसका टाइटल था preventing suicide a global imperative. इसमें WHO ने कहा था कि सुसाइड प्रिवेंशन को हमें पब्लिक हेल्थ के एरिया में मेन स्ट्रीम करना होगा, क्योंकि देखिए अभी भी ह्यूमन सोसाइटी में सुसाइड को ऐसा टैबू माना जाता है जिसपे कोई भी डिस्कशन नहीं होता और सुसाइड प्रिवेंशन को पब्लिक हेल्थ के डोमेन में नहीं माना जाता है। बात करें IASP की, तो ये 1960 में एस्टैब्लिश किया गया था प्रोफेसर इरविन रिंगेल और डॉक्टर नॉर्मन फैबरलो के द्वारा वियना में। बात करें 10 September को हुई बर्थ्स की, तो इसमें सबसे पहला नाम आता है रंजीत सिंह जी विभाजी जडेजा, जिनको हम लोग पॉपुलरली रणजी के नाम से जानते हैं। और जो भारत का फर्स्ट क्लास क्रिकेट है उसमें रणजी ट्रॉफी इन्हीं को डेडिकेटेड है। अच्छा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो रणजी ट्रॉफी में मैचेस होते हैं वो कितने दिन के होते हैं, क्योंकि देखिए वैसे तो टेस्ट मैचेस पाँच दिन के होते हैं, बट रणजी ट्रॉफी में मैचेस चार दिन के भी होते हैं। लेकिन आप इसको सर्च करिएगा कि चार दिन के मैचेस होते हैं या फिर पाँच दिन के मैचेस होते हैं। अच्छा, जो रंजीत सिंह जी थे ये नवानगर के राजा थे, जो कि गुजरात में स्थित एक प्रिंसली स्टेट था, लेकिन अब ये एरिया जामनगर डिस्ट्रिक्ट में आता है। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि बीसीसीआई की स्थापना 1926 में हुई थी और रणजी ट्रॉफी इनकी डेथ के जस्ट एक साल बाद यानी कि 1934 से स्टार्ट हुई थी। फिर आते हैं गोविंद वल्लभ पंत। अगर आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप इनके बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इंडिपेंडेंस से पहले भी ये यूनाइटेड प्रोविंसेस के चीफ मिनिस्टर थे और इंडिपेंडेंस के बाद भी इन्होंने कंटिन्यू किया था। इनको हम इंडिपेंडेंट इंडिया में उत्तर प्रदेश का फर्स्ट चीफ मिनिस्टर मानते हैं। कुछ समय बाद ये भारत के होम मिनिस्टर भी बने थे और इन्हीं के कार्यकाल में स्टेट्स का रिऑर्गेनाइजेशन हुआ था। इसके अलावा जो भी चीजें हैं आप इनके बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा इनको भारत रत्न 1957 में मिला था and he was the first advocates of promoting Hindi. फिर बात आती है BD Jatti की। ये भारत के फिफ्थ वाइस प्रेसिडेंट थे और इन्हीं के वाइस प्रेसिडेंट रहते हुए देश में इमरजेंसी लागू हुई थी।
अच्छा, इमरजेंसी लाने का जो डिसीजन था वो तत्कालीन प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद ने लिया था, लेकिन 1977 में उनकी डेथ हो गई थी and as a result BD Jatti became acting president. Polity के पॉइंट ऑफ व्यू से इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, BD Jatti को हम एक और चीज के लिए जानते हैं। अप्रैल 1977 में तत्कालीन होम मिनिस्टर चरण सिंह ने डिसीजन लिया था to dissolve the assemblies of nine states, मतलब कि नौ राज्यों की विधानसभा को भंग करने के लिए इन्होंने डिसीजन लिया था। लेकिन as a president BD Jatti ने इस ऑर्डर पे साइन करने से मना कर दिया and for the first time he broke the tradition कि प्रेसिडेंट को aid and advice of the cabinet पे काम करना होगा। बात करें डेथ्स की तो 10 September के दिन 1915 में jatindranath mukherjee या फिर बाघा जतिन जी की मृत्यु हो गई थी due to an encounter with Britishers. अब आज़ादी से पहले ही was one of the foremost socialist leaders जो कि आर्म्ड रेवोल्यूशन के थ्रू देश को आज़ादी दिलाना चाहते थे और ये जुगांतर पार्टी के one of the foremost leaders थे। 1908 में अलीपुर बॉम्ब केस में इनको भी गिरफ्तार किया गया था। इसके अलावा दो साल बाद 1910 में हावड़ा केस में भी इनको अरेस्ट किया गया था। अब अलीपुर बॉम्बिंग केस के बारे में तो आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, बट हावड़ा कॉन्स्पिरेसी क्या थी इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक ब्रिटिश इंस्पेक्टर शमसुल आलम की हत्या कर दी गई थी 24 जनवरी 1910 को। अब यहाँ पर आप एक चीज समझने की कोशिश करिए, आजादी से पहले राइट विंग या फिर दक्षिण पंथ में दो ऑर्गेनाइजेशंस थीं, आरएसएस और हिंदू महासभा, और इन दोनों ही ऑर्गेनाइजेशंस के जो मेंबर्स थे वो एक दूसरे में ओवरलैप करते रहते थे, जिसका एग्जाम्पल हमें नाथुराम गोडसे से मिलता है। लेफ्ट विंग की बात करें तो दो ऑर्गेनाइजेशंस थीं, एक थी जुगांतर और दूसरी अनुशीलन समिति, और इनके भी मेंबर्स आपस में कोऑर्डिनेट करके चलते थे। इसी वजह से हावड़ा कॉन्स्पिरेसी में मेन अक्यूज्ड ऑर्गेनाइजेशन तो अनुशीलन समिति थी, बट जुगांतर के मेंबर्स को भी अरेस्ट कर लिया गया था। अब वर्ल्ड वॉर टू के समय में हम लोग सुभाष चंद्र बोस को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि उन्होंने जापानीज और जर्मन्स के साथ कोऑर्डिनेट किया था फॉर ओवरथ्रोइंग द ब्रिटिशर्स। लेकिन इसके पहले jatindranath mukherjee ने वर्ल्ड वॉर वन के समय ही ये चीज करने की कोशिश की थी और उस समय पर दुनिया में जितनी भी रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस थीं इंडियंस की, for example Ghadar party etcetera, उन सबके साथ इन्होंने कोऑर्डिनेट किया था।
मतलब यूएस से लेकर और यूरोप तक इन्होंने पूरा नेटवर्क बना डाला था for causing an armed revolt. और इस पूरे प्लान को हम हिंदू जर्मन कॉन्स्पिरेसी या फिर जिमरमैन प्लान के नाम से जानते हैं। लेकिन यहाँ पर ब्रिटिश इंटेलिजेंस आगे रही और उनको इस प्लान के बारे में पूरा पता चल गया। और बालासोर, जहाँ पर उस टाइम पे jatindranath mukherjee छुपे हुए थे, वहीं पर इन्होंने एक अटैक कंडक्ट किया, जिसमें jatindranath mukherjee काफी बुरी तरीके से इंजर्ड हो गए और 10 September 1915 को बालासोर के एक अस्पताल में इनकी मृत्यु हो गई।